सबसे पहले तो most awaited day sixteenth of May, उसकी एनर्जी क्या है और क्या होने वाला है। So let's see guides angels, sixteenth of May 2022, what is going to happen, what is the energy like sixteenth of May 2022। Okay, sixteenth of May 2022। मेरी आंखें बंद होती हैं गाइस, जो कार्ड ऊपर नीचे होता है मैं उसको निकाल लेती हूँ या फिर जो अपने आप गिरता है। Sixteenth of May 2022, what is the energy like? Okay, मैं एक बार और शफल करूंगी if something comes out, otherwise this two are enough. Okay, so many came and wow, again 16 की एनर्जी जो यहाँ पे कप कार्ड्स हैं, यहाँ फर्स्ट कार्ड ये, ओ गॉड ऑलरेडी दो थे, मुझे पता भी नहीं चला। ओके, ये आने थे ना सब, नहीं तो मैंने इतने में बस कर देनी थी। और यहाँ पे था। ओके, सो फर्स्ट एनर्जी जो है यहाँ पे बर्फ के पिघलने की और तलवार के बाहर आने की एनर्जी है, which means communication, which means power, which means authority, which means action, which means decisions. बर्फ पिघल रही है, फूल दिखाई देना शुरू हो गए हैं, which means growth, which means clarity. Sun break है, which means कि जो सूरज की एनर्जी है वो हर जगह चमकने वाली है, which means सारी चीजें जो हैं वो रोशनी में आने वाली हैं। तो पहला तो मुझे 16 की एनर्जी इस तरह की लग रही है जहाँ पे बहुत सारी चीजें जो है वो रोशनी में आने वाली हैं, बहुत सारी चीजें जो है दिखाई देने वाली हैं। दूसरा, यहाँ पे ये कॉइन के साथ <coughs> मैजिक क्रिएट कर रहा है और इस कॉइन के साथ में बहुत सारी एक जो एनर्जीज हैं वो चारों तरफ जा रही हैं, चारों दिशाओं में जा रही हैं। तो मुझे यहाँ पे एक मैजिक की एनर्जी लग रही है और दूसरा इवैल्यूएशन की एनर्जी लग रही है। तो हो सकता है कि आप अपना कोई भी कोई इन्वेस्टमेंट, कोई आप इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे थे, कोई आप नया एक्शन स्टार्ट करना चाह रहे थे, नई चीज़ लेना चाह रहे थे, उसके लिए हो सकता है आप इवेलुएट करें। दूसरा, मुझे मनी एनर्जी के साथ फ्लो जो है वो एक, एक तरह से मुझे वेब लग रहा है, मनी का web, a web of money is going to come out. तो मुझे एक तरह से वो भी एनर्जी दिखाई दे रही है कि एक वेब जो है वो वापस आने वाला है या बाहर आने वाला है। अब यहाँ पे फोर ऑफ कप्स का कार्ड फिर से आया है और मुझे ऐसा लग रहा है कि जिस जो वेब बाहर आने वाला है उसमें बहुत सारे लोग <coughs> प्रार्थना करते बैठेंगे कि उनका वेब ना बाहर आ जाए, पर it looks like all the prayers are going to be, the positive prayers are going to be answered, the negatives not, and सारे वेब्स जो हैं वो बाहर आने वाले हैं। यहाँ आउट ऑफ द ब्लू एक रेड रिबन आपको दिखाई देगा, यहाँ पे भी एक रेड रिबन दिखाई देगा। तो जो, जो मन्नतें मांगी गई हैं ना, वो मन्नतें पूरी होने वाली हैं, इस तरह से मुझे ये एनर्जी दिखाई दे रही है। और पीछे पानी है। नेक्स्ट जो है हायरोफेंट की एनर्जी है और हायरोफेंट जो है वो डेफिनेटली कोई डिवाइन गिफ्ट दे रहे हैं, कुछ चीज़ जो सफ़ेद कपड़े में ली जा रही है, प्योरिटी का साइन होता है। इनके ड्रेस पे कुछ लिखा है, if you guys can search it for yourself, मैं भी करूंगी। Here it looks like P, okay F, Okay, so I I can barely read this, but कुछ साइंस हैं जो मुझे दिखाई दे रहे हैं इनके ड्रेस uh, पे, और आई एम श्योर इन साइंस का कहीं ना कहीं कोई रेलेवेंस होगा फॉर श्योर, अभी तो मुझे नहीं पता, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि दिस लुक्स लाइक नेचर अपना काम करने वाली है और बहुत स्ट्रांग काम करने वाली है, क्योंकि यहाँ पे आपको एक टैटू की तरह ब्लू एनर्जी भी दिखाई देगी इनके हाथ में, जिससे वो दे रहे हैं, यहाँ से एक ब्लू एनर्जी फ्लो हो रही है। सो um, मुझे ऐसा लगता है जैसे uh, यहाँ पे भी आपको टैटू दिखाई देगा, यू सी, यहाँ पे भी एक टैटू है, बाजू के बिल्कुल ऊपर यहाँ पे भी एक टैटू है हियर। सो, मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ चीज़ें, कुछ इंडिकेशंस जो बहुत पहले ही लिख दी गई हैं in the in the ink, वो अब बाहर आने वाली हैं, वो अब क्लियर होने वाली हैं। ये मुझे थोड़ी सी एनर्जी, क्योंकि वाइट क्लोथ्स आपको दिखाई दे रहे हैं, ग्रीन आपको दिखाई दे रहा है और वाइट क्लोथ में कुछ कवर करके वो ले जाने वाला है बच्चा, तो मुझे कोई एविडेंस, कोई कोई सबूत किसी चीज़ के, कोई कोई ऐसी चीज़ जिसमें <coughs> जो प्रेयर की एनर्जी से भी रिलेटेड हो सकती है या प्रार्थना की एनर्जी से भी रिलेटेड हो सकती है किसी तरह से, वहाँ से कोई सबूत निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं जो इकट्ठे किए जाएँगे और वहाँ से फोर्सेस जो हैं उन सबूतों को लेकर आगे बढ़ेंगी। ये डिफेंस की एनर्जी, ये पुलिस की एनर्जी जो है वो भी होती है। और ये अगर आप देखेंगे तो यूनिकॉर्न है और नाइट ऑफ वॉन्ड्स जो है यूनिकॉर्न पे आगे बढ़ रहा है। यहाँ पे दूसरा पेज ऑफ कप्स भी आ गया है, जो मछली और कप दोनों को अलग अलग हाथ में पकड़ा है। कप से मछली नहीं निकल रही है, उसने मछली को पकड़ा है और यहाँ पे बहुत सारी मछलियां हैं, तो एक मछली पकड़ी गई है ऑलरेडी और बहुत सारी मछलियां ऑलरेडी पकड़ी जाने वाली हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है जैसे एक कोई इंफॉर्मेशन, वाओ, जो सोने के ढेर पे बैठा हुआ ड्रैगन है उस तक वॉरियर पहुंच गया है। माइंड ब्लोइंग होने वाला है अगर जिस तरह मैं देख रही हूँ उस तरह से ये भी ये दिन जाता है सिक्सटीन्थ ऑफ मे का, तो माइंड ब्लोइंग होने वाला है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि कोई बहुत बड़ा सबूत जो है वो मिलेगा, वो सबूत जो है वो जहां तक पहुंचना चाहिए वहां पहुंचेगा। और एक मछली तो हाथ में आएगी, लेकिन बहुत सारी मछलियां और जो सोने की खान है जहां बिठा के रखा है सारे सोने को, वो भी बाहर निकल के आएगी। Big dragon is going to be coming out. बहुत ज्यादा स्ट्रांग एनर्जी है और ये सेवन ऑफ कप्स की एनर्जी, सारी इल्यूजन्स जो हैं वो क्यों है, कौन अपने अप, पैसा अपनी पावर समझ के बैठा है, लेकिन वो पावर है नहीं उसकी, किसी भी तरह से हेल्प नहीं करेगी, वो एनर्जी सामने आ रही है। और आपकी पर्सनल लाइफ में अगर मैं बोलूं तो इन्वेस्टमेंट करने से पहले सोचना है, बहुत जल्दबाजी में इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है। प्रेयर्स की एनर्जी डेफिनेटली हेल्प करेगी। ट्रैवल है, मूवमेंट है और कुछ अनएक्सपेक्टेड गेन जो है वो आपकी तरफ आ सकता है, लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखना है, अगर कोई आपको लालच दे तो लालच में फंसना नहीं है। सिक्सटीन्थ की एनर्जी में आपने ये जरूर ध्यान रखना है। बट ओवरऑल एनर्जी सिक्सटीन की मुझे बहुत पावरफुल लग रही है, बिकॉज कुछ बहुत बड़ी पावर अथॉरिटी का डिसीजन जो अभी तक स्टक था वो होने वाला है और वो डिसीजन बहुत सारे बड़े चेंजेस लेके आने वाला है। तो लेट्स सी कि क्या लाता है, सिक्सटीन की एनर्जी क्या लाती है। और अब मैं लाइव करने के बाद बाकी की वीडियो बनाती हूँ। अगर हो सके तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप कंटिन्यू कर रहे हैं तो कंटिन्यू करें। Thank you so much, take care, bye bye.